Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ रोशनी और आज मैं बनाने जा रही हूँ आटा का हलवा, जो बहुत ही डिलीशियस बनता है, बहुत टेस्टी होता है और इसमें इंग्रेडिएंट भी सिर्फ दो से तीन लगते हैं। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। आटा का हलवा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक पैन ले लिया है। इसमें हम ऐड करेंगे टू बाई थ्री कप गेहूँ का आटा, यानी एक सौ बीस एम एल। इसे हम लो टू मीडियम फ्लेम पर रोस्ट करेंगे। अब देख सकते हैं कलर इसमें आने लगा है, खुशबू आने लगी है। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे फटाफट। अब इसी पैन में एक चम्मच देसी घी ऐड करेंगे। गैस का फ्लेम लो रखेंगे। अब हमने यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स ऐड किए हैं, जिसमें मैंने काजू और बादाम लिया है। आप चाहे तो और भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। इसे हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे और एक बोल में निकाल लेंगे। बहुत ज़्यादा टाइम तक इसे रोस्ट नहीं करना, नहीं तो ये जल जाएगा, बहुत जल्दी फ्राई हो जाता है। अब इसी जो घी बचे हुए हैं, इसमें हमने जो रोस्ट ड्राई रोस्ट किया था आटा, उसे हम इसमें ऐड कर लेंगे। गैस का फ्लेम लो लो ही रखेंगे और इसे इस तरीके से इसमें मिक्स करेंगे घी में। अब इसमें हम ऐड करेंगे चीनी। जिस कप जितना मेज़रमेंट में हमने गेहूं का आटा लिया था उतना ही हम चीनी लेंगे। टू बाई थ्री कप चीनी हमने इसमें ऐड किया है। इसे भी अच्छी तरह से इसमें मिला लेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे इलायची पाउडर दो से तीन पिंच। अब कुछ हमने ड्राई फ्रूट्स ले लिए हैं, इसे चॉप कर लिया है। बादाम और काजू ही हमने लिया है। उसके बाद आधा चम्मच और हमने घी ऐड किया है। अब हम इस पर ऐड करेंगे पानी। तो जो मैं हमने कप लिया था आटा और चीनी के लिए जिससे मेज़रमेंट किया था, उसी से हम लगभग तीन बार मैंने यहाँ पर पानी ऐड किया है। तो आप कंसिस्टेंसी देखते हुए इसमें पानी ऐड करें। तो मुझे यहाँ पर तीन बार ऐड करने की ज़रूरत पड़ी है। और इसे हम मिक्स करेंगे और जो हमने रोस्ट किया हुआ था ड्राई फ्रूट्स उसमें हम ऐड करेंगे। तो ये डिलीशियस गेहूं का आटा फटाफट बनकर तैयार हो गया है। इसमें हम ऊपर से एक चम्मच घी, आधा चम्मच घी और ऐड करेंगे और इसे गार्निश करेंगे रोस्ट रोस्टेड ड्राई फ्रूट से। बहुत ही डिलीशियस बनता है ये। आप भी इसे बनाइए और ट्राई कीजिए। Thank you so much, thanks for watching, bye bye.